सरगुजा संभाग में बारिश का दौर जारी है। बीते कई दिनों से यहाँ बारिश हो रही है, कई इलाकों में ओले भी गिरे हैं। बारिश और ओले गिरने से यहाँ पर ठंड जो है वो बढ़ गई है। सरगुजा संभाग में बारिश लगातार देखने को मिल रही है, ओले भी गिरे हैं। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि बारिश के साथ साथ यहाँ पर ओले भी गिरे हैं और इसी की वजह से अब ठंड बढ़ गई है। कई इलाके जहाँ पर ओले गिरे हैं। सरगुजा के सीतापुर सहित जो दूसरे इलाके वहां भी ओले गिरने से किसानों की चिंता बढ़ गई है। किसानों की कई एकड़ में लगे मिर्ची और टमाटर सहित अन्य फसलें बर्बाद हुई हैं, जिससे किसानों का लाखों का नुकसान हुआ है। जायजा लिया हमारे सहयोगी रोशन सोनी ने।
हम इस वक्त मौजूद हैं सरगुजा के सीतापुर क्षेत्र में। सरगुजा में बीती रात हुई जमकर ओलावृष्टि के बाद जो किसान हैं उनको ओलावृष्टि से भारी नुकसान हुआ है। अगर बात करें सरगुजा के सीतापुर क्षेत्र की तो यहाँ किसानों को चाहे वो सब्जी की फसल लगाए हों, चाहे जो टमाटर की या मिर्च की, उनको किसानों को भारी ज़्यादा नुकसान हुआ है। हमारे साथ कुछ किसान मौजूद हैं।
और जैसे मिर्चा मैं लगाया हूँ आठ एकड़ और टमाटर चार एकड़ है, जिसमें मेरे को भारी नुकसानी हो रहा है। जो ओलावृष्टि की वजह से फूल फल सब झड़ गया है।
अगर बात करें तो आपका जो नुकसान हुआ है तो उस पर मतलब कितना नुकसान, जो आंकड़ा जो है वो आप निकाले होंगे, कितना नुकसान देखने को मिल रहा है?
लगभग लगभग मेरा एक तोड़ाई मिर्ची में ढाई से तीन लाख रुपए की तोड़ाई आती थी और टमाटर में एक बार में जैसे पाँच से छः गाड़ी निकालता था मैं, जो उतना टमाटर पूरा दागी आ गया है, जो कि वो रेट में नहीं बिकेगा वो।
जी, जो ओलावृष्टि हुई है उससे क्या कुछ नुकसान देखने को मिल रहा है आप लोगों को?
बहुत कुछ देखने को नुकसान मिल रहा है, पूरा दागी लग गया है। और क्या है, टमाटर एक दिन भी जाएगा नहीं, वो गीला हो जाएगा, वो बिकेगा भी नहीं बाज़ार में। और मिर्ची का यहाँ क्या है, पूरा फूल यहाँ का झड़ गया है ओलावृष्टि के कारण से। और मिर्ची में भी पूरा दागे दागे आ गया है, पूरा उसका फल जो भी टूट के भी नीचे आ गया है। इस टाइप का हम लोग का नुकसान बहुत हो गया है यहाँ।
जो कृषि विस्तार अधिकारी जो शैलेंद्र बीसी हैं इस क्षेत्र के, उन्हीं से जान लेते हैं। जी, आप कृषि विस्तार अधिकारी हैं और यहाँ पहुँचे थे, जो सीतापुर क्षेत्र के जो किसान हैं या जो आपके जो जो ड्यूटी क्षेत्र में जो आते हैं, क्या कुछ नुकसान नुकसान देखने को मिल रहा है?
कल रात में अभी जैसे आप देख ही रहे हैं कि मिर्ची में ओलावृष्टि के कारण आ, मिर्ची के जितने फूल थे एक राउंड में जो इनका अभी कटिंग होना था वो पूरा फूल झड़ गया और साथ ही साथ टमाटर में भी ओलावृष्टि के कारण पूरा दाग उसमें आ गया है। तो अगर इसको मैं आर्थिक रूप से देखूं तो इनका लगभग आठ एकड़ में मिर्ची है और एक तोड़ाई में ढाई से तीन लाख रुपए का मिर्ची का इनका इनकम होता है और उसी तरह से टमाटर का है। तो बाकी हम विभाग की ओर से पूरा रिपोर्ट करके मैं ऊपर अपने प्रशासन को इसको भेजूंगा और जो भी यथासंभव मदद होगा वो हम किसान को दिलाने का पूरा प्रयास करेंगे।
प्रशासन की ओर से कृषि विस्तार अधिकारी जमीनी स्तर पर पहुंच करके किसानों से बातचीत कर रहे हैं। रोशन सोनी, बंसल न्यूज, सरगुजा।